नमस्ते फ्रेंड्स, मैं मधुलिका आप सबके लिए बहुत ही बढ़िया चटपटा कुरकुरा सा नाश्ता लेकर आई हूँ। ये है paneer aloo के रोल। बहुत ही बढ़िया इजी टेस्टी स्नैक है। इसे बनाकर आप महीनों तक फ्रिज में भी रख सकते हैं और जब मन चाहे तब इन्हें फ्राई करें और एंजॉय करें। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं मज़ेदार से कटलेट्स को बनाना।
सबसे पहले हम यहाँ पर paneer को छोटे छोटे से रेक्टेंगुलर शेप्स में कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे मसाला paneer लिया है, इसका रेसिपी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप यहाँ पे नॉर्मल प्लेन paneer भी ले सकते हैं। इन्हें इस तरह से कट करने के बाद में हम मैरिनेशन बनाएंगे। एक बोल में आप एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालें, साथ ही में चौथाई चम्मच हम यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे, चौथाई चम्मच यहाँ पे नमक डालेंगे और इसमें एक चम्मच तेल डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, उससे और भी बढ़िया फ्लेवर आएगा इसमें। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में हम कोटिंग के लिए यहाँ पर थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से मिक्स करने के बाद में हमारे पास में ये थोड़ा सा मैरिनेशन वाला पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसमें paneer के पीसेस डालेंगे और उन्हें अच्छे से कोट करेंगे। यदि आप प्लेन paneer लेते हैं तो इन मसाले को अच्छे से ज़्यादा बनाएं और इसे अच्छे से कोट कर लें। मेरा मस, paneer ऑलरेडी मसालेदार है, इसलिए मैंने यहाँ पे कम मसाले से इसे कोट कर रही हूँ, क्योंकि हमें यहाँ पे कटलेट्स बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाने हैं। इनका बैलेंस फ्लेवर ही अच्छा लगता है। तो सारे paneer के पीसेस यहाँ पे कोट हो चुके हैं। अब हम इन्हें तवे पे हल्का सा रोस्ट करेंगे। तो एक पैन में थोड़ा सा तेल लें और उसमें हम सभी paneer के पीसेस को डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें अच्छे से हर तरफ से सेक लेंगे। यदि आप मार्केट का paneer लेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर होता है, तो उस स्थिति में आप यहाँ पर इसे हाई फ्लेम पर करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पानी उस paneer में होता है। ये हमने घर पे ही बनाया है, तो आप देख सकते हैं कितना कम मॉइस्चर है और फिर भी ये हमारा काफ़ी सॉफ्ट paneer बना है। तो हमेशा मैं जब भी paneer यूज़ करती हूँ तो हमेशा घर पे ही बनाकर इसे यूज़ करती हूँ। इस तरह से हम सभी तरह से इन्हें अलटते पलटते हुए अच्छे से सेक लेंगे, तो इसे ऊपर से अच्छी सी करारी लेयर आ जाएगी और अंदर से बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट हमारे paneer बनकर तैयार हो जाएंगे। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी एंजॉय कर सकते हैं। अब हम एक बर्तन लेंगे, बर्तन में उबले हुए aloo लेंगे। इन्हें मैंने पहले से ही उबाल के ठंडा करके ग्रेट कर लिया था। ऐसा करने से जब हम कटलेट बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया कटलेट्स बनते हैं। तो aloo को आप ठंडा ज़रूर कर लें। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, काले मिर्च पाउडर, साथ ही हम यहाँ पे फ्रेश धनिया डालेंगे और इसमें हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे। ब्रेड क्रम्स की मात्रा हमेशा aloo की नेचर और उसकी कंसिस्टेंसी पर डिपेंड करता है, तो मैं इसका यहाँ पर प्रॉपर मेजरमेंट्स नहीं बता सकती हूँ। ड्राई ब्रेड क्रम्स लें और साथ ही में हम दो टेबलस्पून के करीब यहाँ पे कॉर्नफ्लावर लेंगे। कॉर्नफ्लावर भी aloo यदि गर्म होगा, यदि इसको वह थोड़ा सा ढीला होगा तो कॉर्नफ्लावर भी ज़्यादा लग सकता है। इन्हें सभी को मिक्स करके हम इस तरह का एक डो बना लेंगे। तो ये डो हमारा एकदम परफेक्टली तैयार है। paneer भी हमारे पीसेस तैयार हो चुके हैं। अब हम हाथों को तेल से अच्छे से ग्रीस करेंगे और ग्रीस कर लेने के बाद में नींबू के आकार का हम आ, जो हमने आलू का आटा बनाया था उसे लेंगे और अच्छे से उसे फ्लैट कर लेंगे। इस तरह से फ्लैट करने के बाद में हम एक paneer का पीस लेंगे और इसे अच्छे से कवर कर देंगे। तो इस तरह से हम इसे खूब अच्छे से सील कर देंगे ताकि फ्राई होते वक्त अंदर तेल ना जाए और हमारे ये कटलेट फटे भी ना। तो इसमें कोई भी एयर ना आने दें, बहुत अच्छे से टाइट इन्हें रोल करें, एंड्स को अच्छे से सील कर लें। यदि आपका आलू का आटा इसमें परफेक्ट लगेगा तो ये कटलेट्स बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो आलूओं को आप ज़रूर से फ्रिज में रख के ठंडा कर लें और इस तरह से इन्हें प्रॉपर अच्छे से शेप दें। और इसी तरह से सारे हम यहाँ पे आलू bread roll बना के तैयार कर लेंगे। अब हम इन्हें अच्छे से डबल क्रंची बनाने के लिए यहाँ पर कॉर्नफ्लावर की स्लरी बनाएंगे। दो टेबलस्पून आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर लें और साथ ही हम थोड़ा सा नमक लेंगे और पानी डाल के हम इसका पतला सा एक घोल बना लेंगे। ऐसा करने से जब कटलेट को फ्राई करते हैं तो फटने के चांसेस कम होते हैं और ये बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनते हैं। यदि आपके पास में कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप मैदा से भी इस तरह से इसकी स्लरी बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर एक प्लेट में ड्राई ब्रेड क्रम्स लेंगे, जिसे मैंने घर पर ही बनाया है। कॉर्नफ्लावर की स्लरी भी तैयार है और हमारे कटलेट्स भी तैयार हैं। अब एक एक हम कटलेट लेंगे, उसे कॉर्नफ्लावर की स्लरी में डिप करेंगे और साथ ही में ड्राई ब्रेड क्रम्स से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे और इसका जो एक्स्ट्रा हम ड्राई ब्रेड क्रम्स हैं उन्हें अच्छे से निकाल देंगे। ध्यान रखें, एक हाथ से आप इन्हें गीले स्लरी में डिप करें और दूसरे हाथ से आप इसे ब्रेड क्रम्स में डिप करें ताकि ये हमारा जो सब कुछ है मैसी ना हो और हम आसानी से यहाँ पर सभी ब्रेड क्रम्स को अच्छे से लपेट सकें। और इसी तरह से सभी हम भी जो कटलेट्स हैं इन्हें तैयार कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया और टेस्टी कटलेट्स बनते हैं। सबसे बड़ी बात है कि इनमें कम से कम इंग्रेडिएंट चाहिए। paneer हमने घर पे बना लिया है, आलू हमेशा घर पे अवेलेबल रहता है। तो इस तरह से बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से, ईजी अवेलेबल इंग्रेडिएंट से मैं हमेशा इस तरह से कुछ भी नाश्ते बनाकर आपको बताती हूँ। ये हमारे आप कटलेट्स तैयार हैं। इन्हें आप किसी डिब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो ध्यान रखें, जब आप इन्हें फ्रीज़र में स्टोर करें तो इनके बीच में थोड़ा सा स्पेस रखें और इनको ओवरलैप ना करें, नहीं तो आपस में चिपक जाएंगे और हम जब इन्हें फ्राई करेंगे तो ये टूट जाएंगे। तो इसलिए इस तरह से इन्हें स्टोर करें कि आप इन्हें ईज़िली निकाल सकें। तो इन्हें अच्छे से आप महीने भर तक स्टोर करके रख सकते हैं या फिर आप मन चाहे तो इन्हें तुरंत भी फ्राई करके एंजॉय कर सकते हैं। तो आज मैं इन्हें फ्राई करके बता रही हूँ। तेल को खूब अच्छे से गर्म कर लें और गर्म तेल में हम इन्हें हाई फ्लेम पर क्रिस्पी हो गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये बहुत झटपट से फ्राई हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा इन्हें फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। बस ध्यान रखें तेल बहुत तेज़ गर्म होना चाहिए और फ्लेम हाई पे रहनी चाहिए। ऐसा करने से ये बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करेंगे और यही बेस्ट क्वालिटी होती है कि जब हम कुछ फ्राइड खाते हैं और उसमें ऑयल का बिल्कुल भी नामो निशान नहीं होता है, तभी ऑयली चीज़ें खाने में मज़ा आता है, क्योंकि ये ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करती हैं और बहुत ही क्रिस्पी और परफेक्ट इनकी क्रंचीनेस बना रहता है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर इनके ऊपर आया है। इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे, वापस से तेल को गर्म करेंगे और उसके बाद में हम नेक्स्ट बैच को फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हमारे बहुत ही बढ़िया झटपट से बनने वाले aloo cutlet तैयार हैं। आप देखिए हमारा सेकंड बैच भी फ्राई हो चुका है और बहुत ही बढ़िया ये फ्राई हुआ है और कितनी आसानी से हमने इन कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लिया है। इन्हें गर्मा गर्म चटनी और केचप के साथ में एंजॉय कीजिए। आप देखिए कितना बढ़िया इनका टेक्सचर है, बहुत ही बढ़िया टेस्टी है। इस बार जब भी घर में गेस्ट आए या कुछ चटपटा कुछ तीखा खाने का मन करे, इन्हें ज़रूर बनाएं, एंजॉय करें। इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.